सच बता तुम मेरे लिए रोए थे अरे बताओ ना रोए थे क्या अल्राइट गईस तू आप लोगों ने कुछ इस टाइब की वीडियो अपने इंस्टाग्राम के अंदर तू देखा होगा यार अभी के टाइम पे ना बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रहा है तो आप लोग इस टाइब की वीडियो को किस तरीके से एडिट कर सकते हूँ आज की इस वीडियो के अंदर में आप लोगो को स्टाइब बाई स्टाइब बताने वाला हूँ आप लोगों को simply अपना VN application open करना होगा simply आप लोगों के पास अगर VN नहीं है तो मैंने description box पर दे दिया है उस application का link जाके वहाँ से easily download कर लेना ठीक है तो open करने के बाद कुछ ऐसा interface आएगा तो यहाँ पे जो plus का icon है simply आप लोग इस plus का icon पे click कर देना then यहाँ से new project वाले option पे click कर देना and guys आप लोगों को अपने telegram channel पर एक video clip दे दूँगा 8 second की ठीक है तो वहाँ से download कर लेना आप लोगों then यहाँ से add कर लेना ठीक है तो कुछ इस तरीके से click करना और इस blue वाले icon पे click कर देना ठीक है तो यहाँ पे guys आप लोगों की video आ जाए इस तरीके से हमारी video है तो आप लोग भी कुछ ऐसी video लेना जिसके ऊपर कुछ इस तरीके से sky में space हो ठीक है यहाँ पे sky देख सकते हो कुछ इसी तरीके से आप लोगों के sky में भी space होना चाहिए मतलब video में sky थोड़ा दिखना चाहिए तभी ना हम sky अच्छे से चेंज कर सकते हैं यहां से जो white वाला लखीर है इसको हम plus के आइकन के पास लेके आएंगे सिम्पली ठीक है और लाने के बाद अब हम इसकाई एड करेंगे तो उसके लिए हमें क्या करना होगा यहाँ पर टैप टू एड़ स्टिकर वाला जो option ने सिम्पली इस पर क्लिक कर देना तैन यह से वीडियो फोटो वाले option पर क्लिक कर देना और आप लोगों को मैं अपने टैलिग्राम चैनल पर यहाँ पर जो इसकाई में यह वाली वीडियो जो यूज कर रहा हूं आप लोगों को यह वीडियो क्लिप मिल जाएगी आप लोगों को टैलिग्राम पर ठीक है डाउनलोड कर लेना अगर आभी तक आप लोगों ने मेरे टेलिग्राम जोईन नी किया तो यह रिस्क्रिप्शन पे लिंक जल्दी जाओ वहां पे जोईन कर लो सारे इस टॉक्स हुआ ही पे आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे ठीक है तो इसको बड़ा करके सिंप्ली ऊपर कर देना कुछ इस तरीके से कर देना इसमें मतलब दो बार क्लिक कर देना और जो इसक्रीन पर एरो दिख रहा है सिंप्ली इसको पकड़के पूरा नीचे की तरफ खेच देना ठीक है इतना करने के बाद आप लोगों को ने बहुत ही ज्यादा ट्रेंट कर रहा है तो आई होप समझ गया होगे कि किस त ज़्यादा फेक सा लग रहा है तो इसके लिए घराना होगा थोड़ा सबनी वीडियो पर कलर टॉन डालना ओगा इसके लिए खाइस हमें फिल्टर वाले और पर क्लिक करने के बाद यहां पे बहुत सारे फिल्टरस जिनका यूस करके आप लोग अपने हिश्चाई की तरह चेंज कर सकते हो, मतलब color match कर सकते हो, ठीक है, तो ये वाला मुझे ज़्यादा सही लग रहा है, अब देख सकते हो, बिल्कुल fake सा नहीं लग रहा है, और बाकी यहां से intensity वगर है, अपने हिसाब से रख सकते हो, ठीक है, इतना करने के बाद, अब हमें क्या करना होगा, कि music add क करने के लिए हमें tap to add music वाले option पर क्लिक करना होगा, ठीक है, तो यहां पर आप लोग सिंपली क्लिक कर देना, एंड यहां से music वाले option पर क्लिक कर देना, ओके, एंड करने के बाद, यहां पर प्लस के आइकन पर क्लिक करना, एक्स्ट्रक प्रॉम वीडियो पे चले जाना, और आप लोगों को टेलिग्राम पर एक वीडियो दे दूँगा, पंदरा सेकेंड की, उस वीडियो को कुछ इस तरीके से डाउनलोड करके, क्लिक करके, ओकी कर देना, ठीक है, तो उसका जो sound हो वो यहां पर आ जाएगा, ठीक है, तो यहां पर sound आने के पाद, यहां पर choose क करना, इतना करने के बात, अब आप लोगों को क्या करना होगा, यहां पर देख सकते हो, जहां तक आप लोगों का music है, वहां तक बागी का clip रखना, बागी का clip या cut कर देना, या फिर कुछ इस तरीके से छोटा कर देना, ठीक है, तो इसको मैं बढ़ा लेता हूँ, अब ग यहां से कोई साइभी effects आप लोग यूज कर सकते हो, अपनी वीडियो पे, तो मैं बेसिकली यह वाला zoom in वाला effect बहुत ही ज़्यादा सही लगता है, तो मैं इसको यूज कर लूँगा, और बाकी इसको पगड़ के कुछ इस तरीके से फूल कर देना, बाकी यहां से छोटा बड़ा आप लोग रख सकते हो, ठीक है, इतना करने के बाद, आप लोग क्या करना है, कि simply नीचे डन कर देना है, और डन करने के बाद, अब हमारी जो वीडियो है, वो completely ready हो चुकी है, एक बार मैं आप लोगों को प्ले करके दिखा देता हूँ, कि हमारी वीडियो किस तरी को म्यूट कर दिया है, बागी आप लोगोंने प्रिव्यू पर देखी लिया है, और यहाँ पर आप लोग एडिटिंग देख लिये हो, तो आप लोग भी इस टाइप की वीडियो को एडिट करो, और simply यहां से एक्सपोर्ट कर दे हैं, और यहां से डन कर देते हैं, ठीक है